जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों इस वीडियो में आप सबको बताने वाले हैं जितने भी कैंडिडेट दोस्तों इंडियन आर्मी का फॉर्म को फिल कर रहे हैं दोस्तों उसे एक प्रॉब्लम आ रही है। दोस्तों उसे एक प्रॉब्लम आ रही है आधार वेरिफिकेशन का। दोस्तों वो किस तरह का इंटरफेस आ रहा है वो आप सबको हम इस वीडियो में दिखाने वाले हैं और दोस्तों इसका सोल्यूशन क्या है सारा कुछ इस वीडियो में दोस्तों आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों आप इस वीडियो में पूरा अंत तक बने रहिएगा और जो भी हमारे इस यूट्यूब चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करके नहीं रखे हैं सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिएगा। देखिए दोस्तों इस तरह का इंटरफेस आ रहा होगा, लेकिन दोस्तों ये जो प्रॉब्लम आ रही है सो सारे कैंडिडेट को नहीं आ रही, कुछ ही कैंडिडेट को दोस्तों ये प्रॉब्लम आ रही है। देखिए यहाँ पर आ रहा है प्रॉब्लम की your Aadhaar verification is pending, आपका जो आधार वेरिफिकेशन है सो पेंडिंग है, please verify before 90 days from registration date else your account will be freeze. दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि 90 डेज के अंदर आपको आधार वेरिफिकेशन कर लेनी है, आपका जो आधार वेरिफिकेशन है सो पेंडिंग में है, अन्यथा आपका जो अकाउंट है सो फ्रीज हो जाएगा। तो दोस्तों रिस्क क्यों लेना, फटाफट से दोस्तों आप अपना आधार वेरिफिकेशन कर लीजिए, हम जिस तरह से आपको बताने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले जैसे ही आप इंडियन आर्मी की ऑफिशियल साइट पर लॉगिन कर लेंगे, जैसे ही दोस्तों आप लॉगिन कर लेंगे, देखिए यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर आधार वेरिफिकेशन, दोस्तों आधार वेरिफिकेशन का एक ऑप्शन यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा आपको। दोस्तों सिंपली उसी पर क्लिक कर लेनी है। देखिए दोस्तों जैसे ही हमने आधार वेरिफिकेशन पर क्लिक किया, इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ चुका है, जो कि दोस्तों आप देख सकते हैं इसका जो आधार वेरिफिकेशन दोस्तों ऑलरेडी हो चुका है। देखिए दोस्तों यहाँ पर आधार नंबर फिल है, दोस्तों यहाँ पर सारा कुछ देखिए यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जो भी नए कैंडिडेट हैं पहली बार फॉर्म को फिल कर रहे हैं दोस्तों आप देख सकते हैं मैट्रिकुलेशन डिटेल्स और आधार जो आपकी है सो दोस्तों डिजी लॉकर से ऑटोमेटिक अपडेट हो जाता है। जब भी आप रजिस्ट्रेशन करते होंगे दोस्तों वहाँ पर आपको डिजी लॉकर दिखाई पड़ रहा होगा। लेकिन दोस्तों बात करें जो भी पुराने कैंडिडेट हैं जो पहले फॉर्म को फिल किए थे, ये दोस्तों इस तरह का डिजी लॉकर से ऑटोमेटिक दोस्तों कैच नहीं किया जाता था। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में बता देते हैं कि आप अपना आधार वेरिफिकेशन कैसे कर सकते हैं। दोस्तों जिसकी ये प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों यहाँ पर आधार नंबर आपका फिल नहीं होगा। आधार नंबर को यहाँ पर फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको टिक मार्क पर आपको टिक कर लेनी होगी। उसके बाद दोस्तों आधार वेरिफिकेशन पर आपको दोस्तों क्लिक करनी होगी। एक नया इंटरफेस खुलकर आ जाएगा आधार वेरिफिकेशन का। उस पर जैसे ही दोस्तों आप क्लिक करेंगे दोस्तों एक दो बार ट्राई कीजिएगा, एक बार में दोस्तों किसी का भी वेरीफाई नहीं हो रहा है दोस्तों, एक दो बार ट्राई कीजिएगा, आपका जो दोस्तों फाइनली आपका आधार वेरिफिकेशन हो जाएगा। और इस तरह का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि आधार वेरिफिकेशन डन। दोस्तों जैसे ही आपका आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाती है इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा और फाइनली दोस्तों आपका आधार वेरीफाई भी हो जाएगा। लेकिन दोस्तों आप घबराइएगा नहीं, दो तीन बार कोशिश करते रहिएगा। दोस्तों आपको लग रहा होगा कि एक बार में नहीं हो रहा है, दो बार में नहीं हो रहा है, लेकिन दोस्तों आपको कोशिश करना है। कोशिश करने के बाद ही दोस्तों आपका फाइनली आपका आधार वेरिफिकेशन हो जाएगा। एक दो बार में ट्राई करने से अगर नहीं हो रहा है फिर भी आप कोशिश करते रहिए, आपका आधार वेरिफिकेशन हो जाएगा। इस तरह से दोस्तों बात करें काफ़ी सारे कैंडिडेट का आधार वेरीफाइड हो चुका है, लेकिन दोस्तों अगर आपका भी नहीं हो रहा है तो आप ट्राई करते रहिए, आपका भी ऑलरेडी वेरीफाइड हो जाएगा। अगर दोस्तों आपके मन में और भी कोई डाउट्स हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और दोस्तों टेलीग्राम से जुड़ना ना भूलिएगा। फिर से मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।